Hello everyone, welcome to CUET preparation by iQuanta. I am your English mentor akankshakumar और इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं Delhi University में एडमिशन लेने के। सो, जैसा कि आपको पता है Delhi University का C S A S portal, that is common seat allocation system, open हो चुका है। अब आप रजिस्टर कर सकते हो उसके लिए। और एक अच्छी बात यह है, एन टी ए ने आंसर कीज रिलीज कर दी हैं, जिसकी, अ, हेल्प से जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अपना स्कोर कैलकुलेट कर पा रहे हैं और उनको पता चल रहा है कि क्या वो एलिजिबल हैं एक पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए या नहीं। Because जो पास्ट आपकी परसेंटेज के बेसिस पे एडमिशन हो रहे थे अलग-अलग कॉलेज में, उसी तरह के स्कोर्स या परसेंटाइल्स जो हैं कॉलेज अपने एडमिशन प्रोसेस के लिए कंसिडर करेगा। सो गाइज, आपने अपनी आंसर कीज में से अपने नंबर्स देख लिए होंगे और अब आपको ये कंफ्यूजन होगा कि हम लोग किस तरीके से आगे प्रोसीड करेंगे। सो, जो बच्चा इंटरेस्टेड है Delhi University में एडमिशन लेने के लिए या जिनके ड्रीम कॉलेज है Delhi University के कॉलेजेस, उनके लिए ये वीडियो है, तो प्लीज़ इसे शेयर करिए उन लोगों के साथ। तो C S A S portal खुल चुका है, वहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। काफ़ी सारे प्रोसेसेस हैं उसमें। सबसे पहला आपको क्या करना है, अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है, अपना नाम, address, father name, mother name, ये सब तरह की, अ, डिटेल्स एंटर करेंगे। आपकी फ़ोटो की फ़ोटो, ठीक है, वहाँ पे अपलोड होगी, ठीक है, एंड आपकी सिग्नेचर की फ़ोटो वहाँ पे अपलोड होगी। ओके, दूसरा स्टेप जो है, आपको अपनी एकेडमिक डिटेल्स वहाँ पे एंटर करनी है। टेंथ के मार्क्स, ट्वेल्थ के मार्क्स, टेंथ की मार्कशीट की फ़ोटो, ट्वेल्थ की मार्कशीट की फ़ोटो। अगर आप किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हो, जैसे S C S T, O B C, non creamy layer, E W S, physically handicap, तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे अपलोड करना है, मतलब उसकी फ़ोटो आपको अपलोड करनी है वहाँ पे। तो once you are done with your personal and academic detail, आप थर्ड जो, अ, वहाँ पे स्टेप है उस पे आते हो, जिसमें आपको कॉलेज चॉइस लॉकिंग करनी है, ठीक है। तो अपनी कॉलेज चॉइस को लॉक करना है तो आपको पता होना चाहिए आप कौन से कॉलेजेस के लिए अप्लाई कर सकते हो, आप कौन से कॉलेजेस के लिए एलिजिबल हो। तो आज मैं बात करूंगी कॉमर्स कॉलेजेस की, ठीक है, कॉमर्स स्ट्रीम के कॉलेजेस की। ध्यान रखिए जो कि Delhi University में टॉप कॉलेजेस में आते हैं। तो अगर आप चाहते हो बीकॉम ऑनर्स करना, इको ऑनर्स करना, बीएफआई करना या फिर, अ, बीबीए करना या बीबीएम करना, तो आपके लिए कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले कॉलेज से, जो कि रैंक वन पे है top commerce colleges of DU में, वो है कौन सा college? Shri Ram college of commerce. सबने गेस ही कर लिया होगा, एसआरसीसी बहुत ही फेमस है। ध्यान रखो इको ऑनर्स यहाँ से लोग करते हैं because eco honours यहाँ का काफ़ी फेमस है। तो एसआरसीसी कॉलेज फर्स्ट जो रैंक है उस पर रखा जाता है, डीयू का सबसे prestigious college. Second college is Lady Shri Ram कॉलेज फॉर विमेन। तो ध्यान रखो, ऑब्वियसली लिखा हुआ है यहाँ पे विमेन, केवल गर्ल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं साउथ कैंपस, साउथ कैंपस का one of the famous colleges, जहाँ पे जाने के लिए गर्ल्स जो हैं वो एक तरह से मरती हैं, बिकॉज अगेन यहाँ पे जो यहाँ का बीकॉम ऑनर्स है बहुत ही ज़्यादा प्रेस्टिजियस माना जाता है। तो L S R C college second number पे आता है आपका। सेकंड कॉलेज है, थर्ड कॉलेज जो थर्ड रैंक पे आता है दैट इज़ हंसराज कॉलेज। अब जिन लोगों को पता होगा हंसराज कॉलेज के एलुमनाई रह चुके हैं शाहरुख खान, तो ये शाहरुख खान वाला कॉलेज है। अगेन बहुत ही ज़्यादा प्रेस्टिजियस कॉलेज, क्योंकि यहाँ का बीकॉम ऑनर्स काफ़ी ज़्यादा ऊंचे दर्जे पे रखा जाता है। तो बीकॉम ऑनर्स के लिए आपके पास तीन टॉप नॉच कॉलेजेस यहाँ पे आ चुके हैं। पहला एस आर सी सी, दूसरा एल एस आर सी, तीसरा आपका हंसराज कॉलेज। ठीक है, फोर्थ नंबर पे आता है आपका Hindu college. Again Hindu college is a best choice to go for commerce commerce courses because faculty बहुत अच्छी है, कोर्सेज का जो रैंकिंग है या हम कहें जो कोर्सेज का प्रेस्टीज है वो काफ़ी अच्छा है। तो अगर आपको चॉइस माननी है, अगर आपको चॉइस करनी है कॉमर्स कॉलेजेस के लिए, तो आप इसको बिल्कुल भी इग्नोर कर ही नहीं सकते हो। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखो यहाँ के जो एलुमनाई हैं वो कौन-कौन रहे हैं, गौतम गंभीर, अर्जुन रामपाल यहीं से पढ़े हुए हैं। और यहाँ के जो कोर्सेज हैं अपार्ट फ्रॉम इको ऑनर्स या बीकॉम ऑनर्स, यहाँ पे B B M that is business bachelors of business management और B M S bachelors of management studies बहुत फेमस है। स्टैटिस्टिक के कुछ कोर्सेज हैं जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, काफ़ी ज़्यादा बच्चे उसके लिए जाते हैं। और एक और कोर्स जिसके लिए बच्चे यहाँ पे एडमिशन लेना पसंद करते हैं बी एफ आई, वो कोर्स के लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस देता है हिंदू कॉलेज और काफ़ी साथ ज़्यादा इंटेक भी है इसका। नेक्स्ट कॉलेज साउथ कैंपस का अगेन एक बहुत ही बढ़िया college, famous college that is Shri Venkateshwara. BCom honours बहुत ही यहाँ पे फेमस है और इसका इको ऑनर्स बहुत फेमस है। तो पांच कॉलेज आपको समझ में आ गए होंगे। सबसे पहला Shri Ram college of commerce, दूसरा lady Shri Ram college of commerce, तीसरा हंस, हंसराज, चौथा हिंदू और पांचवा जो है वेंकटेश्वरा कॉलेज। तो ये टॉप फाइव कॉलेजेस हैं जिनको आप अपनी लिस्ट में रख सकते हो कॉलेज प्रेफरेंस को लॉक करते हुए। ठीक है, चलिए सिक्स्थ कॉलेज जो हमारा है that is Jesus and Mary. Again BCom के लिए एक बहुत ही बढ़िया कॉलेज जीसस एंड मैरी, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज जिसकी हम बात करने वाले हैं। अगेन बहुत फेमस कॉलेज है, सुना ही होगा आपने, रामजस कॉलेज, जिसके एलुमनाई रह चुके हैं शेखर सुमन, उसके अलावा मनोज बाजपेयी और प्रकाश झा। नॉर्थ कैंपस का एक बहुत ही फेमस कॉलेज जो कि आपको बीकॉम ऑनर्स में ग्रेजुएशन कराता है, ध्यान रखो। और बहुत ही फेमस, पॉलिटिकली भी यहाँ पे लोग बहुत एक्टिव रहते हैं। अगर हम बात करें Delhi University की पॉलिटिक्स सबसे ज़बरदस्त कहाँ पे होती है, तो उसका जो सेंटर है दैट इज़ Ramjas college, it is one of the centres for politics. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Delhi college of art and commerce, again आपको चॉइस देता है ये बेसिकली बी कॉम की, बी कॉम ऑनर्स की आपको चॉइस देता है। आप यहाँ पे अच्छा कॉमर्स कोर्स अगर आपको करना है तो ये अगेन अगर आपको टॉप कॉलेजेस नहीं मिल पाते हैं तो it is one of the good options to go for. चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, कौन सा कॉलेज है? कमला नेहरू कॉलेज। ठीक है, कमला नेहरू कॉलेज गर्ल्स के लिए केवल, तो गर्ल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। तो गर्ल्स के लिए काफ़ी सारे ऑप्शंस Delhi University में अवेलेबल हैं बी कॉम ऑनर्स या इको ऑनर्स करने के लिए। तो it is also one of the good choices जिसको आप रख सकते हैं अपनी बकेट लिस्ट में। चलिए नेक्स्ट कॉलेज इज आपका इंद्रप्रस्थ कॉलेज, ईस्ट दिल्ली में है, ध्यान रखो, बहुत ही अच्छा कॉलेज है। और अगेन देखो इंद्रप्रस्थ विमेन कॉलेज है, तो यहाँ पे गर्ल्स कैंडिडेट को अप्लाई यहाँ पे वो आराम से कर सकती है। और अगेन अच्छी चॉइस आपको मिल रही है बीकॉम करने के लिए। गर्ल कैंडिडेट को काफ़ी सारे कॉलेजेस मिल रहे हैं, जैसे आपका लेडी श्रीराम गर्ल कैंडिडेट के लिए, इंद्रप्रस्थ गर्ल कैंडिडेट के लिए, उसके अलावा जो कमला नेहरू कॉलेज है again that is for girl candidates. तो आप देख सकते हो गर्ल कैंडिडेट्स के लिए बहुत सारी चॉइस। और ध्यान रखो 10 के 10 कॉलेज बहुत अच्छे हैं, B com honours, eco honours काफ़ी अच्छा है यहाँ से। और जो बच्चा एमबीए करना चाहता है, अगर वो इन कॉलेजेस में पढ़ लेता है तो उसके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, बिकॉज एमबीए कॉलेज थोड़ा सा जो प्रेफरेंस देते हैं वो आपके जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है उसको भी देते हैं। चलिए आगे चलते हैं। Next college is Guru Tegh Bahadur Khalsa college, या आप इसको खालसा कॉलेज के नाम से जानते हैं। नॉर्थ कैंपस का अगेन एक one of the prestigious college, but इसमें एक थोड़ा सा आ, क्या कहें हम लोग, एक थोड़ा सा लूप होल ये रहेगा कि जो 50% सीट्स हैं, क्योंकि खालसा कॉलेज है ऑब्वियसली सिख ट्रस्टीज़ हैं यहाँ पे, तो 50% ऑफ सीट्स जो हैं वो सिख कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे अलॉटेड हैं, उनके लिए वो रिजर्व्ड हैं, ध्यान रखो सिख सिख कम्युनिटी के लिए। तो थोड़ा सा यहाँ ड्रॉबैक ही हो जाता है, but again 50% are open for everybody, हर किसी के लिए ओपन है वो। Next college is Shri Guru Gobind Singh college of commerce, again B com honours, eco honours बहुत अच्छा है, ट्वेल्थ नंबर पे मैं इसे रखूँगी, काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है। तो ये आप यहाँ से देख सकते हो कौन कौन से कॉलेज को आपनी, आपको अपनी बकेट लिस्ट में रखना है। दीनदयाल उपाध्याय बहुत ही बढ़िया कॉलेज, अगेन कॉमर्स के लिए साउथ कैंपस का बहुत ही बढ़िया कॉलेज द्वारका में आपको मिलेगा। द्वारका में काफ़ी अच्छे खाने के जॉइंट्स हैं और काफ़ी अच्छी जगह है रहने के लिए द्वारका, तो आप यहाँ पे भी एडमिशन ले सकते हो। अगेन अगर आपको टॉप कॉलेजेस में से कोई नहीं मिलता है तो ये एक अच्छी चॉइस है आपके बीकॉम ऑनर्स के लिए। Next college is Maharaja Agrasen, again BCom honours, eco honours देता है, अच्छा कॉलेज है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट कॉलेज इज केशव महाविद्यालय, डिसेंट कॉलेज है, बढ़िया कॉलेज है, बहुत अच्छी फैकल्टीज हैं यहाँ पे।
तो अगेन अगर आप बी कॉम ऑनर्स के लिए जाना चाह रहे हो और अगेन वही चीज़ कि आपको टॉप कॉलेजेस नहीं मिल पा रहे हैं, तो Keshav Mahavidyalaya is a good option to go for. चलिए let us talk about college of vocational studies. तो ध्यान रखो यहाँ पे apart from B Com honours and apart from eco honours, यहाँ पे एक और कोर्स ये लोग कराते हैं, that is B voc, B, uh, bachelors in vocational courses या वोकेशनल स्टडीज़। तो ध्यान रखो यहाँ पे अलग-अलग तरीके के आपको कोर्सेज मिल रहे हैं, जैसे कि बी वॉक जो होता है वो एनिमेशन में, वेबसाइट डिज़ाइनिंग में, इसके अलावा प्रिंटिंग में, तो काफ़ी सारे अलग-अलग तरह के कोर्स आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। तो अगर आपको, आ, बेसिकली, आ, बी कॉम ऑनर्स या इको ऑनर्स में आपको इंटरेस्ट इतना नहीं है या आपको उसके अलावा कोई और चॉइस रखनी है ऑफ कोर्सेज, ये एक अच्छा कॉलेज है जहाँ पे आपको वोकेशनल कोर्सेज या वोकेशनल स्टडी से रिलेटेड कोर्सेज मिल सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। साउथ कैंपस में पड़ेगा। अगेन साउथ कैंपस या हम कहें साउथ दिल्ली जो है बहुत अच्छी, अ, जगह है रहने के लिए, काफ़ी ज़्यादा फूड जॉइंट्स वहाँ पे हैं, काफ़ी अच्छी लाइफ स्टाइल आपको मिलेगी। तो again it could be a good choice, अगर अगेन मैं वही कहूँगी अगर आपको टॉप कॉलेजेस नहीं मिल पा रहे हैं तो। नेक्स्ट चलते हैं, next is Ramanuj college. Ramanuj college का बी कॉम, और ध्यान रखो बी कॉम बहुत अच्छा है, बी कॉम ऑनर्स बहुत अच्छा है, बट इसके अलावा ये ऑनर्स डिग्री देता है IT में भी। तो मान लो आपके पास ट्वेल्थ में अगर कंप्यूटर साइंस है तो आप कॉमर्स प्लस IT एक कोर्स यहाँ पे मिलता है, वो आप कर सकते हो। अगेन आपके करियर पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा वो कोर्स है। तो अगेन अगर आपको कुछ अलग करना है, नॉर्मल बी कॉम ऑनर्स या इको ऑनर्स नहीं करना है, तो this is the place where you can get an honours degree with commerce in IT. ठीक है, कॉमर्स प्लस IT का एक कोर्स देता है, तो अलग सा अनकन्वेंशनल सी एक डिग्री आपको यहाँ से मिल सकती है। ठीक है, next is Aditi Maheshwari college. Again अच्छा कॉलेज है, आप इसमें जा सकते हो, बी कॉम ऑनर्स अगेन इसका अच्छा है। नेक्स्ट की अगर हम बात करेंगे तो एटीन नंबर पे मैं अदिति माहेश्वरी को रखूँगी, है ना। 19 नंबर पे आपका है दौलत राम कॉलेज। अगेन आपने इसके बारे में सुना होगा, फेमस कॉलेज है नॉर्थ कैंपस का, बट अगेन ये गर्ल कैंडिडेट के लिए है। तो हमारे पास काफ़ी सारे ऐसे कॉलेज आ गए, जैसे लेडी श्रीराम आ गया, कमला नेहरू आ गया, उसके अलावा इंद्रप्रस्थ कॉलेज फॉर विमेन हो गया, और एक ये दौलत राम कॉलेज जो केवल गर्ल कैंडिडेट के लिए है। तो गर्ल कैंडिडेट डीयू में बहुत आराम से जा सकते हैं Top 20 colleges में से किसी में भी, और आप वहाँ से अपनी बी कॉम या फिर इको ऑनर्स की डिग्री कर सकते हैं। नेक्स्ट कॉलेज भी गर्ल्स कॉलेज है, ध्यान रखो, और इसको hidden marvel of north campus बोला जाता है, कालिंदी कॉलेज, ध्यान रखो। इसमें बहुत बढ़िया फेस्ट वगैरह भी ऑर्गेनाइज कराता है ये, ठीक, काफ़ी ज़्यादा फेमस है अपने फेस्ट वगैरह के लिए। और ध्यान रखो यहाँ पे बी कॉम ऑनर्स और इको ऑनर्स दोनों ही अवेलेबल हैं, तो आप वो कर सकते हो। तो गाइस ये थे Top 20 कॉलेज, जिसमें फर्स्ट रैंकिंग पे रखा मैंने एस आर सी सी को, सेकेंड रैंकिंग पे lady Shri Ram, third Hansraj college, Hindu college is on fourth and fifth पे श्री वेंकटेश्वरा। तो ये ट्वेंटी कॉलेज के लिए अप्लाई कर सकते हो आप, बट अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर थोड़ा कम आया है और आप उस तरीके से अप्लाई नहीं कर पाओगे या टॉप कॉलेजेस आपको नहीं मिल पाएंगे, तो मेरे पास आपके लिए और भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनकी हम बात करेंगे, तो इसमें मैं अभी बाद में आऊँगी। तो other best colleges of D U, commerce colleges of D U, first जो हम बात करेंगे शहीद भगत सिंह कॉलेज है। मॉर्निंग शिफ्ट अगर आपको इसकी मिल रही है, साउथ कैंपस में है ये, मॉर्निंग शिफ्ट अगर आपको मिल रही है बी कॉम ऑनर्स की या इको ऑनर्स की, तो बिल्कुल ले लीजिए, बहुत अच्छा कॉलेज है, आप यहाँ से बढ़िया तरीके से पढ़ के आप ग्रेजुएशन करके निकल पाओगे, ठीक है। Next is Deendayal Upadhyay college, off campus है, ध्यान रखो, अगेन अच्छा कॉलेज है कॉमर्स कोर्सेज की अगर हम बात करते हैं तो। Next is Shivaji college, again off campus है, बट अगेन इसका बी कॉम ऑनर्स और इको ऑनर्स काफ़ी ज़्यादा फेमस है। Next is Lady Irwin college, women college है, ध्यान रखिएगा विमेन कॉलेज है, ठीक, गर्ल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, नॉर्थ कैंपस में सिचुएटेड है, again it is a good choice अगर आपको ट्वेंटी कॉलेज नहीं मिल पाते हैं तो। Next is P G D A V college, morning shift अगर आपको इसकी मिल रही है प्लीज़ मत छोड़िएगा, बहुत ही बढ़िया college again for commerce. Deendayal college again south campus में है, sorry Dayal Singh college again south campus में है, अच्छा कॉलेज है, डिसेंट कॉलेज है, आप इसको ले सकते हो। Motilal Nehru college, decent college in south campus for commerce courses, तो ये कॉलेज भी आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में या बकेट लिस्ट में डाल सकते हो। Next is Zakir Hussain, north campus में है, अगेन कॉमर्स कोर्सेज के लिए अच्छा एक ऑप्शन। भीमराव अंबेडकर कॉलेज, ये अगेन ऑफ कैंपस है, आप इसको भी अपनी बकेट लिस्ट में डाल सकते हैं बिकॉज यहाँ के भी कॉमर्स कोर्सेज काफ़ी फेमस हैं। श्यामलाल कॉलेज, मॉर्निंग या इवनिंग शिफ्ट कुछ भी मिल रही है आप इसको ले सकते हो और ये साउथ कैंपस में है। तो गाइस ध्यान रखो, अगर आपको कोई भी कॉलेज मॉर्निंग या इवनिंग शिफ्ट में मिल रहा है तो आप उसको ले सकते हैं, जितने कॉलेज मैंने आपको बताए। अगेन वहाँ के जो कोर्सेज हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। इसके अलावा एक और चीज़ की मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगी, let us talk about let us talk about this college. आपने शायद सुना भी होगा इस कॉलेज के बारे में, Shaheed Sukhdev college of business study, ठीक है। ये काफ़ी सारे कोर्सेज कराता है, जैसे बीबीए कराता है, बीएमएस कराता है, उसके अलावा बीबीई कराता है, ठीक है, बैचलर्स ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स, और उसके अलावा एक और कोर्स आप यहाँ से कर सकते हो जो फाइनेंस से रिलेटेड कोर्स है, बी एफ आई। सो ये कॉलेज है, अगर आप कॉमर्स नहीं करना चाहते हो, बी कॉम मतलब कॉमर्स करना चाहते हो बट आपको कन्वेंशनल कोर्सेज नहीं करने हैं, जैसे बी कॉम ऑनर्स नहीं करना है, ठीक है, या इको ऑनर्स नहीं करना है क्योंकि वो सब करते हैं, प्लेन ग्रेजुएशन हो जाती है, आपको आपका टारगेट है आ, मैनेजमेंट करने का फ्यूचर में, या आपका टारगेट है एमबीए करने का फ्यूचर में, या आपका टारगेट है बाहर जाना, फॉरेन से कोई भी मैनेजमेंट कोर्स करना, तो ये this would be a very good option जो कि आपको B M S, B B A, B B E, B I F, B F I जैसी डिग्रीज देता है। और आप प्लेन कॉमर्स डिग्री करने की जगह, कॉमर्स ऑनर्स करने, बी कॉम ऑनर्स करने की जगह या इकोनॉमिक्स ऑनर करने की जगह कुछ बढ़िया कोर्सेज यहाँ से कर सकते हो। प्लेसमेंट देता है after graduation, placements are very good. आप अगर यहाँ पे जाते हो, ग्रेजुएशन करते हो, कोई भी कोर्स अगर आप कर रहे हो, B B A, B M S, B F I, आपको प्लेसमेंट मिलती है, गारंटीड प्लेसमेंट मिलती है यहाँ पे। रैंकिंग काफ़ी अच्छी है। अगर हम मैनेजमेंट कॉलेजेस में बात करें तो रैंकिंग इज़ वेरी गुड। आप ये ऑप्शन भी रख सकते हो और इसको मैं प्लेस करूंगी after Shri Ram college of commerce second number पे। ये बीकॉम ऑनर्स और इको ऑनर्स नहीं कराता है, बट अगर आप कॉमर्स में मैनेजमेंट, कॉमर्स प्लस मैनेजमेंट करना चाहते हो, अच्छी चॉइस है। अगर आप ये चाहते हो कि दिल्ली के टॉप नॉच कॉलेज में आप पढ़ो, Delhi University के, तो it should be placed at the second ranking. But again अगर आप बीकॉम करना चाहते हो, ठीक है, इको ऑनर्स करना चाहते हो, तो मैंने आपको पूरी लिस्ट बताई दी है कि कौन-कौन से कॉलेजेस को आपको अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में वहाँ पे इंक्लूड करना है। सो गाइज आई होप आज का जो ये सेशन है आपको यूज़फुल लगा होगा, आपको समझ में आया होगा कि कौन-कौन से कॉलेजेस आपके लिए बेस्ट हैं। यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस करे हैं top colleges of Delhi University for commerce. बाकी अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन है, ठीक है, सो आप iQuanta वेबसाइट पे जा सकते हो, ठीक है। iQuanta वेबसाइट पे, iQuanta वेबसाइट पे विजिट करने के लिए आपको केवल सर्च करना है W W dot iquanta dot in slash after twelfth, तो आपको CUET Preparation के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके अलावा what you can do, you can just dial us, you can just WhatsApp us, message कर सकते हो। नंबर आपको दिया ही गया है, तो नंबर क्या है, nine two eight nine four four two three zero four, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो कोई भी डिटेल अगर आपको जाननी है, समझनी है रिगार्डिंग योर एडमिशन प्रोसेस, आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हो। ऑलरेडी CUET 2020-23 के कोर्सेज अवेलेबल हैं वहाँ पे, आप उनको वहाँ से परचेज भी कर सकते हो और उनके रिगार्डिंग कोई डिटेल आपको चाहिए तो आप वो भी हमसे पता कर सकते हो। तो इस सेशन में इतना ही। जल्दी मैं और कॉलेजेस के बारे में आपके लिए डिटेल लेके आऊँगी कि आर्ट्स के लिए कौन से कॉलेज अच्छे हैं, साइंस के लिए कौन से कॉलेजेस अच्छे हैं। तब तक के लिए जुड़े रहिए iQuanta के साथ। Thank you so much, bye everyone, take care, अपना ख्याल रखिएगा।